भारतीय दंड संहिता 1860 के तहत आज हम बात करते हैं। IPC सेक्शन 494 की। पति या पत्नी के जीवन काल में पुनः विवाह करना क्या यह एक प्रकार का अपराध है? चलिए जानते हैं। IPC की धारा चार सौ चौरानवे यदि कोई पति या पत्नी के जीवित होते हुए दूसरा विवाह करेगा तो ऐसा विवाह विवाह अधिनियम के अंतर्गत शून्य विवाह माना जाएगा। साथ ही वह धारा चार सौ चौरानवे के अंतर्गत दंड का भागीदार होगा। IPC की धारा चार सौ चौरानवे के अनुसार अगर कोई व्यक्ति पहली पत्नी ने पति के जीवित रहते हुए उसी को बताकर जिससे वह शादी कर रहा है दूसरी शादी कर लेता है, तब ऐसी शादी करने वाला व्यक्ति IPC की धारा चार सौ चौरानवे के यह अपराध कब नहीं माना जाएगा। पहली बात, पति पत्नी का तलाक हो गया है तब पति या पत्नी दूसरी शादी कर लेते हैं, किसी भी तरह का अपराध नहीं होता है। दूसरी बात ये कि अगर पति पत्नी बिना किसी सूचना के साथ सात सालों से ज्यादा से अलग रह रहे हैं तब इन सात सालों के अंदर का पति को भी पता नहीं होना चाहिए कि उसकी पत्नी कहाँ है और पत्नी को भी ये पता नहीं होना चाहिए कि पति कहाँ है, अभी नियम लागू होगा। तीन तीसरी बात ये कि किसी अन्य कोई कानूनी प्रक्रिया से कोर्ट के द्वारा तलाक ले लिया गया है और पारस्परिक रीति रिवाज के अनुसार तलाक हुआ है, मैं किसी प्रकार का अपराध नहीं माना जाएगा। भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा चार सौ चौरानवे के अंतर्गत यह अपराध न्यायालय द्वारा समझौता योग्य होते हैं। जिस कोर्ट में ये केस चल रहा होगा ये समझौता पति या पत्नी द्वारा आपस में किया जा सकता है। यह अपराध संज्ञेय और जमानती अपराध होते हैं। इनके सुनवाई का अधिकार प्रथम श्रेणी के मजिस्ट्रेट के पास होता है। तथा के प्रोविजन की बात करें तो इस अपराध में दोषी पति या पत्नी को सात साल का कारावास और जुर्माना या दोनों से दंडित किया जा सकता है। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के लिए आप मेरी आईडी को फॉलो करें, चैनल को सब्सक्राइब। Thank you.